Hi guys, welcome back to my channel. So आज के video में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ high waist jeans haul. Actually इस video का स्टार्टिंग और एंडिंग जो था वो डिलीट हो गया था, सो, मैं पूरे video में आपको वॉइस ओवर ही दूंगी। सो, सबसे पहले जो jeans आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वो मैंने मिंत्रा से बाय करी है और ये एक Mom jeans है। मैं आपको बता दूं कि जो भी इसमें साइज़ है वो अगर आपको स्लिम फिट में 32 आता है तो आप Mom jeans में एक साइज़ छोटा परचेज़ करें, क्योंकि ये ऑलरेडी लूज़ पैटर्न में आती है। और जैसे कि आप इस jeans को देख पा रहे हो, इसके बैक साइड में इलास्टिक है, तो यहाँ पे मैंने इसका साइज़ जो है 30 पिक किया है। इसकी क्वालिटी जो है वो डेनिम की है और इसकी लुकिंग बहुत अच्छी है। ये स्ट्रेट लेग में आती है और आप इसको जो है किसी भी शर्ट या टॉप को इनसाइड करके इनसाइड करके या टक करके आप वियर करोगे तो बहुत ही अच्छा लुक आने वाला है। एक स्पॉटी टाइप का लुक आता है, बहुत ही लूज़ पैटर्न की Mom jeans है ये और पर्सनली मुझे बहुत बहुत पसंद है। इसमें और भी कलर ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। सो इस टाइप की jeans आपने मिंत्रा पे देखी होगी, बहुत ट्रेंडी है ये और इसको मैंने परचेज़ किया है एट ज़ीरो नाइन रुपीज़ में और आप इसको सेल में सेवन फिफ्टी, सेवन हंड्रेड में भी बाय कर सकते हो। बहुत अच्छी खासी सेल चले तब। सो ओवरऑल इसकी रेटिंग जो है फाइव आउट ऑफ फाइव है, क्योंकि ट्रस्ट मी गाइस बहुत अच्छी jeans है और मैंने इसको ऑल्टर करवाया है, ये थोड़ी सी लॉन्ग थी। नेक्स्ट जीन जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वो मैंने आजियो से परचेज़ करी है। इसमें मेरा जो साइज़ है वो 28 है। ये अगेन स्ट्रेट लेग और Mom jeans है। ट्रस्ट मी गाइज, ये बहुत बहुत अच्छी jeans है, हाईली रिकमेंड jeans है। फोर पॉकेट jeans है फ्रंट एंड बैक में और स्ट्रेट पॉकेट आती है। और इस टाइप की jeans को भी आप किसी भी क्रॉप टॉप या टॉप या शर्ट के साथ में वेयर कर सकते हो। ये ऑलरेडी एंकल तक की jeans आती है, सो आपको कोई ज़रूरत नहीं है इसको ऑल्टर करवाने की। लास्ट वाली jeans को मैंने कटिंग करवा के थोड़ा शॉर्ट बनाया था, बट ये ऑलरेडी कटिंग में ही आती है, बहुत शॉर्ट आती है jeans. नेक्स्ट जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ that is wide leg jeans, जो कि मैंने मिंत्रा से परचेज़ करी है अगेन ट्रिपल नाइन रुपीज़ में। और ये भी फोर पॉकेट jeans है, फ्रंट एंड बैक में आपको दो दो पॉकेट मिलते हैं और इसमें जो है जिप नहीं आता है, आपको हाई वेस्टेड jeans के सारे बटन्स दिखते हैं। इसका ब्रांड केमिस्ट्री है, बहुत हाईली रिकमेंड jeans है। एक Budget jeans में मतलब आपको अंडर वन थाउजेंड में बहुत ही अच्छी jeans मिल रही है और इस टाइप की jeans को आप क्रॉप टॉप के साथ में, शर्ट के साथ में वेयर करोगे तो बहुत ही अच्छी लगेगी और स्पेशली बहुत ज़्यादा ट्रेंडी भी है। और इसका जो मटेरियल है वो स्ट्रेचेबल है। सो इसमें जो मैंने साइज़ पिक किया है वो थर्टी, अगेन मेरा थर्टी टू आता है स्लिम फिट jeans में, मैंने इसमें थर्टी पिक किया है और ये स्ट्रेचेबल है तो मैं अगर थोड़ी मोटी भी हो जाती हूँ तो भी मुझे ये jeans आ जाएगी। सो हाईली रिकमेंड है, अगर आप कोई wide leg jeans affordable range में परचेज़ करना चाहते हो तो ये आप परचेज़ कर सकते हो। इन सारी jeans का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो केमिस्ट्री ब्रांड में बहुत सारी Wide leg jeans मिलती है।
नेक्स्ट जो jeans मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ उसको मैंने ऑल्टर करवाया है। इसकी लेंथ बहुत लंबी थी। ये मैंने आजियो से परचेज़ करी है। इसका ब्रांड हाई स्टार है और ये मैंने सेवन फिफ्टी रुपीज़ में परचेज़ करी थी। सो ये high waisted slim fit jeans है। सो इसमें मेरा जो साइज़ है वो थर्टी टू है और इसकी फ़िटिंग बहुत अच्छी आई है। ये स्ट्रेचेबल jeans है और इस ब्रांड में आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन देखने को मिलते हैं, black, dark blue, light blue. So मैंने इसमें एक लाइट ब्लू भी पिक किया है। सो ये पार्टी वेयर लुक के लिए या आपको डे टू डे टाइम के लिए बहुत ही परफेक्ट jeans है। सो ऑल्टर करवाने के बाद इसकी फ़िटिंग बहुत ही अच्छी लगती है। नेक्स्ट jeans जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वो अगेन मैंने मिंत्रा से परचेज़ करी है, जिसका कलर लेवेंडर है और ये ऑलरेडी आपको फोल्डेड में मिलती है और इसका जो लेंथ है वो एंकल तक मिलता है, जैसे कि आपको दिख रहा है वीडियो के अंदर। सो इसकी इसकी जो साइज़ मैंने पिक करी है वो थर्टी पिक करी है। इसकी फ़िटिंग मुझे परफेक्ट आई है क्योंकि इसकी बैक साइड में अगेन इलास्टिक आता है। इसमें भी आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे, like dark green, maroon. So आप इसमें आप जैसा चाहो वैसा कलर पिक कर सकते हो। बेसिकली लेवेंडर कलर की jeans जो है वो ऑफ वाइट या वाइट टॉप के साथ में ज़्यादा अच्छी लगती है, जैसे कि मैंने इसको स्टाइल कर रखा है। सो, इसका जो फैब्रिक है वो लाइट डेनिम है, लाइक कॉटन डेनिम जो होता है ना वो है, प्योर डेनिम नहीं है। और इसको मैंने परचेज़ किया है सेवन ज़ीरो नाइन रुपीज़ में। So this is so affordable. आप बहुत अच्छी सेल चले तब आप इसको सिक्स हंड्रेड सेवन हंड्रेड में परचेज़ कर सकते हो। और नेक्स्ट jeans जो है वो हाई स्टार ब्रांड की है, जिसको मैंने आजियो से पिक किया है, जैसे कि पहले वाली जो स्लिम फिट jeans थी उसी की ब्रांड में है ये। इसको भी मैंने ऑल्टर करवाया है, स्लिम फिट है इसलिए इसमें मेरा साइज़ थर्टी टू है। सो ये हाई वेस्टेड jeans है, आपको वेस्ट पे थ्री टू फोर बटन मिलते हैं और इसकी फ़िटिंग भी बहुत बहुत अच्छी आई है अकॉर्डिंग जो भी मैंने साइज़ पिक किया है उसके अकॉर्डिंग। सो इसमें भी आपको ब्लैक कलर और ब्लैक कलर भी देखने को मिलेगा। सो ये मैंने थोड़ा सा लाइट कलर पिक किया है और ये भी फोर पॉकेट jeans आती है। सो फिटिंग बहुत बहुत अच्छी है। अगर आपको स्लिम फिट अफोर्डेबल रेंज में jeans देख रहे हो तो ये आपको हाईली हाईली रिकमेंड है। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शन आपको मिलेंगे। मैं इस jeans का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हो। नेक्स्ट जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ ये एक जोगर है जो मैंने आज ही उसे परचेज़ किया है। बहुत बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल रेंज में है ये। फोर फोर्टी रुपीज़ का जोगर है, बट ट्रस्ट में इसकी फ़िटिंग, इसकी लुकिंग बहुत अच्छी आई है। और ये जो कॉटन डेनिम आता है ना उसमें है, मतलब लाइक एकदम पतला वाला डेनिम भी नहीं है और ना ही बहुत ज़्यादा जो प्योर डेनिम आता है वो नहीं, दोनों के बीच का मटेरियल है इसका। बट इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आई है। इसमें आपको फोर पॉकेट मिलती है, दो ऊपर और दो नीज़ के यहाँ पे मिलती है। और इसका फैब्रिक बहुत अच्छा है, लाइक आप इसको क्रॉप टॉप के साथ में स्टाइल कर सकते हो। नेक्स्ट जो jeans मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ that is again high star brand की है, आजियो से पिक करी है। ये जो जैगिंग प्लस jeans आती है उस फैब्रिक में ये फुल्ली Stretchable jeans है। इसमें मेरा साइज़ अगेन थर्टी टू है और इस जैसा कि मैंने आपको बताया मैंने आजियो से पिक किया है, हाई स्टार ब्रांड है। ये अगेन सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़ की है। जो सेल चल रही थी उसमें मैंने इसको परचेज़ किया है।
सो, इसकी लुकिंग, इसकी क्वालिटी बहुत बहुत अच्छी है। लाइक प्योर जो डेनिम होता है ना उस टाइप का फैब्रिक है इसका। नेक्स्ट जो jeans या पैंट बोल सकते हैं, ये कॉटन फैब्रिक की पैंट है जिसको मैंने पैंटलून शोरूम से लिया था। इस टाइप की आपको पैंटलून वेबसाइट पे भी देखने को मिलेगी। सो, इसका प्राइस मैंने एट हंड्रेड रुपीज़ पे किया है। सो, इसके फ्रंट में आपको लेसेस मिलती है और साथ में आपको इलास्टिक भी मिलता है। सो, इस टाइप के पैंट को आप क्रॉप टॉप या शर्ट के साथ में डे टू डे लाइफ में आप वियर कर सकते हो अगर आप मार्केट वगैरह जा रहे हो, अगर आपको कंफर्टेबल jeans चाहिए तो। सो, इसको मैंने नीचे से फोल्ड करके वियर किया हुआ है। ये इसकी जो लेंथ आती है वो फुल आती है। Hope you will enjoy my video. So like, share, subscribe to my channel. And ending भी मुझे वॉइस ओवर पे देनी पड़ेगी, वीडियो डिलीट हो गया था इसलिए। So thank you guys, bye bye.